हेलो बच्चों, my name is Ajit Kumar और AK SCIENCE CLASSES के लाइव क्लासेस में आपका स्वागत है। जैसा कि बच्चों बोर्ड के ऊपर देख रहे होंगे, physics class twelfth ray optics unit number two refraction of light. तो हाँ बच्चों, रे ऑप्टिक्स में unit number two refraction of light start हो चुका था और आज हमारा रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के ऊपर एट्थ लाइव सेशन है, आठवां लाइव सेशन है। और आज के इस लाइव सेशन में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं, that is critical angle and total internal reflection, T I R short में। तो आज का लाइव सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक चलने वाला है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के अंदर, critical angle and total internal reflection. तो चलिए फटाफट सारे लोग ऑनलाइन सेशन को ज्वाइन कर ले बच्चों, लेट मत करें, टाइम हो चुका है। चलिए फटाफट सारे लोग ऑनलाइन सेशन को ज्वाइन कर ले। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास आज का होने वाला है, बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से भी, IIT, नीट सबके पॉइंट ऑफ व्यू, हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आज का सेशन बिल्कुल मिस नहीं करना है, किसी को भी छोड़ना नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस है और यहाँ से हर साल तकरीबन एक क्वेश्चंस तो पूछते ही हैं। ओके ओके, चलिए चलिए फटाफट सारे लोग ऑनलाइन सेशन को ज्वाइन कर ले बच्चों। Sumit Banwal good morning,
चलिए फटाफट सारे लोग ऑनलाइन सेशन को ज्वाइन कर ले बच्चों।
Simran Sinha good afternoon, Ishika good afternoon, Akarsh Lohani good afternoon, Anjali Gupta good afternoon, Preeti Kumari good afternoon, Utpal good afternoon भाई। चलिए फटाफट सारे लोग ऑनलाइन सेशन को ज्वाइन कर ले बच्चों, लेट मत करें। एंड सबको happy Independence Day to all. Okay, happy Independence Day to all. Aditya good afternoon. चलिए फटाफट सारे लोग ऑनलाइन सेशन को ज्वाइन कर ले बच्चों, लेट मत करें। पल्लवी गुड आफ्टरनून। चलिए कमेंट करके बताएं बच्चों आज का लाइव सेशन स्टार्ट करें। रीचा गुड आफ्टरनून। कमेंट करके बताएं आज का लाइव सेशन स्टार्ट करें बच्चों। ओके चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का लाइव सेशन, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि यहां से हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बोर्ड एग्जाम में भी, IIT के अंदर भी, नीट के अंदर भी, एनडीए के अंदर भी, हर ट्वेल्थ लेवल के कंपटीशन एग्जाम में यहां से सवाल पूछे जाते हैं। ओके चलिए तो आज का लाइव सेशन स्टार्ट करते हैं। जैसा कि थंबनेल से भी पता चल गया होगा और बोर्ड पे हेडिंग भी डला हुआ है, आज हम लोग दो टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, एक critical angle and total internal reflection. दोनों टॉपिक एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, दोनों टॉपिक एक दूसरे से लिंक हैं, इसलिए दोनों टॉपिक को हम एक साथ डील करेंगे और इसके अंदर एक से बढ़कर एक न्यूमेरिकल आज हम करने वाले हैं। ये थ्योरी है, थ्योरी 10 मिनट में खत्म हो जाएगा, 10 से 15 मिनट में थ्योरी कंप्लीट। उसके बाद हम लोग न्यूमेरिकल की ही बात करेंगे इस सेशन में हम लोग। क्लियर है बच्चों? अगर हिंदी में बात करना है तो हिंदी में भी बात कर सकते हैं। Critical angle का जो हिंदी होता है वो होता है क्रांतिक कोण, क्रांतिक कोण एवं पूर्ण आंतरिक परावर्तन।
Critical angle का हिंदी होता है क्रांतिक कोण और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का हिंदी होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। शॉर्ट में टी आई आर के नाम से फेमस है। T I R, T for total, I for internal, R for reflection, total internal reflection. और इसके ऊपर हम लोग आज एक से बढ़कर एक न्यूमेरिकल करेंगे। चलिए पहले इनको हम समझ लेते हैं कि ये Critical angle क्या होता है और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होता है। क्लियर है? चलिए इनको हम समझते हैं रे डायग्राम से। इनको हम लोग समझते हैं रे डायग्राम से। एक ही बार में दोनों समझ लेंगे, Critical angle को भी एक ही बार में समझ लेंगे और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन को भी एक ही बार समझ लेंगे। चलिए एक इंटरफेस हम लोग बना रहे हैं, एक इंटरफेस हम लोग बना रहे हैं। चलिए बोर्ड पे सारे लोग बिल्कुल अच्छे से केयर करना। एक इंटरफेस हम लोग बना रहे हैं, ओके। जाहिर सी बात है कि अगर एक इंटरफेस की बात कर रहे हैं तो दो मीडियम होंगे, यानी वन पेयर ऑफ मीडियम होगा। मान लेते हैं this is a medium one and this is a rarer medium, this is a rarer medium and this is a medium two and this is a denser medium, okay. This is a rarer medium, medium one and this is a denser medium, medium two, okay. अब हम चलो एक सबसे पहले नॉर्मल बना लेते हैं। हालाँकि नॉर्मल तो बाद में होता है, पहले तो इंसिडेंट लाइट रे होता है फिर नॉर्मल होता है। कोई बात नहीं, आप समझते हो, आप ये समझते हो कि पहले इंसिडेंट लाइट रे फिर नॉर्मल। हम सुविधा के लिए पहले नॉर्मल बना लिए। अब क्या करेंगे, डेंसर मीडियम से इंसिडेंट लाइट रे को यहाँ भेज रहे हैं, डेंसर मीडियम से इंसिडेंट लाइट रे को भेज रहे हैं। अब ये incident light ray denser medium से रेरर मीडियम में जाएगा, ये incident light ray denser medium से रेरर मीडियम में जाएगा, तो ये नॉर्मल है बच्चों, तो नॉर्मल से दूर हटेगा, क्योंकि we know that when light ray comes from denser medium to rarer medium it bends away from the normal, तो ये नॉर्मल से दूर हटेगा, तो ये लाइट रे किधर हो जाएगा, नॉर्मल से दूर हट जाएगा, तो ये लाइट रे नॉर्मल से दूर हट जाएगा। This is a incident angle I and this is a refracted angle R, okay. This is a case one, this is a case one. अब क्या करते हैं, इसी सेम पेयर ऑफ मीडियम के लिए, इसी सेम पेयर ऑफ मीडियम के लिए सेकेंड केस लेते हैं, सेकेंड केस। चलिए हम दोबारा से नॉर्मल ले रहे हैं, हम दोबारा से नॉर्मल ले रहे हैं, हम दोबारा से नॉर्मल ले रहे हैं। अब क्या करेंगे, केस टू में केस फर्स्ट के कंपेयर में इंसिडेंट एंगल को इंक्रीज करेंगे, इंसिडेंट एंगल को बढ़ा रहे हैं, मान लेते हैं पहले इंसिडेंट एंगल रहा होगा 10 डिग्री, अब इंसिडेंट एंगल को 10 डिग्री से बढ़ा रहे हैं, तो मान लेते हैं ये इंसिडेंट एंगल हमने 10 डिग्री से बढ़ा दिया, तो पहले इंसिडेंट एंगल कम था, अब हम सेकंड केस में इंसिडेंट एंगल हमने बढ़ा दिया, इंसिडेंट एंगल क्या कर दिया, बढ़ा दिया। तो सपोज इसको हम I one मान लेते हैं और ये आर वन मान लेते हैं, ये इंसिडेंट एंगल को बढ़ा दिया तो ये इंसिडेंट, इंसिडेंट एंगल को हमने आई टू मान लिया, और I one से बढ़ा है आई टू, I one से बढ़ा है आई टू, तो जाहिर सी बात है कि अगर हम इंसिडेंट एंगल को बढ़ाएँगे तो रिफ्रैक्टेड एंगल भी बढ़ेगा। ये स्नेल्स लॉ के द्वारा ये रिजल्ट पॉसिबल है। अगर आप refraction of light में जैसे जैसे एंगल ऑफ इंसिडेंट बढ़ाते हो वैसे वैसे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बढ़ेगा, due to Snell's law, due to Snell's law बताए थे हम जब हम स्नेल्स लॉ में पढ़ाए थे तो, तो जैसे जैसे इंसिडेंट एंगल को बढ़ा रहे हैं वैसे वैसे रिफ्रैक्टेड एंगल भी बढ़ेगा। तो हमने इंसिडेंट एंगल बढ़ाया तो रिफ्रैक्टेड एंगल भी बढ़ेगा, रिफ्रैक्टेड एंगल भी बढ़ेगा, रिफ्रैक्टेड एंगल भी बढ़ गया। And this is R two, this is R two. तो इधर क्या हो रहा है, इधर I one से ज्यादा कौन है, आई टू, और इधर आर वन से ज्यादा कौन है, are to. तो जैसे जैसे इंसिडेंट एंगल को बढ़ाएँगे वैसे वैसे रिफ्रैक्टेड एंगल भी बढ़ेगा। अब एक और केस ले रहे हैं हम, अब बच्चों एक और केस ले रहे हैं, एक और केस बच्चों, अब एक और केस ले रहे हैं। चलिए केस थर्ड ले रहे हैं, this is a case third and this is a normal, this is a case two. Same pair of medium रखकर केस थर्ड ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं, केस थर्ड। अब क्या कर रहे हैं, और भी हम इंसिडेंट एंगल को और बढ़ाए, आई टू से भी बढ़ा दिए, तो एक समय इंसिडेंट एंगल बढ़ाते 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 एक समय ऐसा आएगा कि आर बढ़ते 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 बिल्कुल इस इंटरफेस पे आ जाएगा। समझना अब बात को, अब बात को समझना कि अगर हम इंसिडेंट एंगल बढ़ाते हैं तो रिफ्रैक्टेड एंगल भी बढ़ेगा, अगर हम इंसिडेंट एंगल को बढ़ाते हैं तो रिफ्रैक्टेड एंगल भी बढ़ेगा। जैसे जैसे इंसिडेंट एंगल को बढ़ा रहे वैसे वैसे रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्टेड एंगल भी बढ़ेगा। एक समय ऐसा आएगा कि रिफ्रैक्स, अ, इंसिडेंट एंगल बढ़ाते बढ़ाते एक समय ऐसा आएगा कि रिफ्रैक्टेड एंगल इस इंटरफेस पे चला जाएगा।
यानी ये रिफ्रैक्टेड लाइट रे इस इंटरफेस पे चलाएँगे। तो मान लेते हैं कि बढ़ाते बढ़ाते एक केस ऐसा आ गया, मान लेते हैं कि इंसिडेंट एंगल बढ़ाते बढ़ाते एक केस ऐसा आ गया कि जिस पर रिफ्रैक्टेड लाइट रे बिल्कुल इंटरफेस से कोइंसाइड कर गया, बिल्कुल इंटरफेस से क्या कर गया, कोइंसाइड कर गया, बिल्कुल इंटरफेस से कोइंसाइड कर गया, बिल्कुल इंटरफेस से क्या कर गया, कोइंसाइड कर गया। तो ये नॉर्मल है, क्या है नॉर्मल, नॉर्मल से रिफ्रैक्टेड लाइट रे का एंगल आर होता है, तो यहाँ आर कितना डिग्री हो गया, 90 डिग्री। अरे होगा ना भैया, होगा ना, बिल्कुल होगा। हमने क्या किया, धीरे धीरे इंसिडेंट एंगल को बढ़ाना शुरू किया, तो जैसे जैसे इंसिडेंट एंगल को बढ़ाते हैं वैसे वैसे रिफ्रैक्टेड एंगल भी बढ़ेगा ड्यू टू स्नेल्स लॉ। तो एक समय ऐसा आएगा कि एक ऐसा इंसिडेंट एंगल आएगा, एक ऐसा इंसिडेंट एंगल आएगा कि रिफ्रैक्टेड एंगल नॉर्मल के साथ 90 डिग्री बना लेगा, रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री हो जाएगा। तो समझना, समझना, आप ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना कि जैसे जैसे हम लोग इंसिडेंट एंगल बढ़ा रहे वैसे वैसे रिफ्रैक्टेड एंगल बढ़ रहा है। तो एक ऐसा इंसिडेंट एंगल आएगा, एक ऐसा इंसिडेंट एंगल आएगा जिस पर रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री हो जाएगा, जिस पर रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री हो जाएगा। तो उस इंसिडेंट एंगल को, उस इंसिडेंट एंगल को Critical angle कहा जाता है। उस इंसिडेंट एंगल को ही Critical angle कहा जाता है और उसको सी से रिप्रेजेंट करते हैं, उसको सी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यही I three यानी यही इंसिडेंट एंगल Critical angle के बराबर हो जाएगा, यही इंसिडेंट एंगल Critical angle के बराबर हो जाएगा, यही इंसिडेंट एंगल Critical angle पर के बराबर हो जाएगा। तो यहां से Critical angle का डेफिनेशन क्या मिला कि वैसा इंसिडेंट एंगल जिस पर रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री हो जाए उस इंसिडेंट एंगल को ही Critical angle कहा जाता है। बताइए कमेंट करके कितने लोगों को Critical angle का डेफिनेशन समझ में आया, कमेंट करके बताइए। क्लियर है सिमरन? ओके, बताइए बच्चों कितने लोगों को यह चीज क्लियर हुआ? जैसे जैसे इंसिडेंट एंगल बढ़ेगा वैसे वैसे रिफ्रैक्टेड एंगल भी बढ़ेगा। तो एक समय ऐसा आएगा कि आई को बढ़ाते बढ़ाते एक समय आएगा कि आर बढ़ बढ़ कर बढ़ बढ़ कर 90 डिग्री हो जाएगा और ये रिफ्रैक्टेड, ये रिफ्रैक्टेड लाइट रे बिल्कुल इंटरफेस पे कोइंसाइड कर जाएगा, बिल्कुल इंटरफेस से ओवरलैप कर जाएगा। तो जिस इंसिडेंट एंगल पर रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री हो जाए उस एंगल को ही, उस इंसिडेंट एंगल को ही Critical angle कहा जाता है। ऋचा, पल्लवी, अंजलि, ईशिका, प्रीति, उत्पल, आदित्य, क्लियर है बच्चों? यही है हमारा Critical angle, यही है हमारा Critical angle. तो Critical angle का डेफिनेशन क्या हो गया? वैसा इंसिडेंट एंगल, वैसा इंसिडेंट एंगल जिस इंसिडेंट एंगल पर रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री हो जाए, उस इंसिडेंट एंगल को ही Critical angle कहा जाता है और उसे सी से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो जिस इंसिडेंट एंगल पर आर 90 डिग्री हो जाए, यानी रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री हो जाए, उस इंसिडेंट एंगल को ही Critical angle कहा जाता है और Critical angle को सी से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, अभी डेफिनेशन हम लिख देंगे, डेफिनेशन हम अलग से लिखवा देंगे, अभी तो केवल समझाना है। तो ये हमारा क्या था बच्चों? ये हमारा इंसिडेंट रे था। ये क्या था? इंसिडेंट रे। और ये क्या था? रिफ्रैक्टेड रे। ये इंसिडेंट रे और ये रिफ्रैक्टेड रे, यहां भी ये इंसिडेंट रे और ये रिफ्रैक्टेड रे, और यहां भी बच्चों ये इंसिडेंट रे और this is a, this is a refracted ray, this is a refracted ray, this is a refracted ray. तो जिस इंसिडेंट एंगल पर, जिस इंसिडेंट एंगल पर, जिस इंसिडेंट एंगल पर रिफ्रैक्टेड एंगल नॉर्मल के साथ 90 डिग्री बना ले, उस इंसिडेंट एंगल को ही Critical angle कहा जाता है, उस इंसिडेंट एंगल को ही Critical angle कहा जाता है। डेफिनेशन हम अलग से लिखवा देंगे। अब सुनना, लाइट में, लाइट में इस प्रकार के होने वाली घटना को, इस इंसिडेंट एंगल को तो Critical angle बोलते हैं, इस इंसिडेंट एंगल को क्या बोलते हैं? Critical angle. और लाइट में होने वाली इस प्रकार के घटना को, सर किस प्रकार की घटना? अरे इस प्रकार की घटना कि जब इंसिडेंट एंगल Critical angle के बराबर हो जाए, तब रिफ्रैक्टेड लाइट रे, तब रिफ्रैक्टेड लाइट रे नॉर्मल के साथ 90 डिग्री बना ले और वो इंटरफेस से ओवरलैप कर जाए, वो इंटरफेस से ओवरलैप कर जाए, तो प्रकाश में होने वाली इस प्रकार की घटना को एक नाम दिया गया और उसका नाम कहलाया ग्रेजिंग इमरजेंस। इसका नाम क्या कहलाया बच्चों? Grazing emergence.
ग्रेजिंग इमरजेंस, इसका एग्जैक्टली कोई हिंदी में नाम नहीं होता है, इसलिए इसका कोई हिंदी में नाम हम आपको नहीं लिख रहे हैं। इस प्रकार के घटना को, लाइट में होने वाली इस प्रकार के घटना को ग्रेजिंग इमरजेंस कहा जाता है। और ग्रेजिंग इमरजेंस में क्या होता है? इंसिडेंट एंगल Critical angle के बराबर हो जाता है। ग्रेजिंग इमरजेंस में क्या होता है? इंसिडेंट एंगल Critical angle के बराबर हो जाता है। तो लाइट में होने वाली इस प्रकार की घटना को ग्रेजिंग इमरजेंस नाम दिया गया। जब रिफ्लेक्टेड लाइट रे बिल्कुल इंटरफेस से ओवरलैप कर जाए, बिल्कुल छूते हुए निकल जाए, बिल्कुल स्पर्श करते हुए निकल जाए, रिफ्रैक्टेड लाइट रे इंटरफेस से बिल्कुल स्पर्श करते हुए निकल जाए, बिल्कुल छूते हुए निकल जाए, तो प्रकाश में होने वाली इस घटना को ग्रेजिंग इमरजेंस कहा जाता है। ग्रेजिंग का मतलब होता है स्पर्श करते हुए। ग्रेजिंग का मतलब क्या होता है? स्पर्श करते हुए। और इमरजेंस का मतलब होता है उभार। तो स्पर्श करते हुए उभार होता है, तो उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ग्रेजिंग इमरजेंस। तो लाइट में होने वाली इस प्रकार की घटना को ग्रेजिंग इमर्स बोलते हैं, ग्रेजिंग इमरजेंस बोलते हैं। और जब इंसिडेंट एंगल, एक ऐसा इंसिडेंट एंगल जिस पर रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री हो जाए, तो उस इंसिडेंट एंगल को Critical angle कहा जाता है। तो बताइए ग्रेजिंग इमरजेंस कितने लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया? कमेंट करके बताइए। ग्रेजिंग इमरजेंस कितने लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया? कमेंट करके बताइए। प्रीति, और लोग बताएँ, और लोग बताएँ बच्चों। Utpal, Simran, Richa, Sumit. Maximum teacher grazing emergence नहीं पढ़ाते हैं। मैक्सिमम टीचर ग्रेजिंग इमरजेंस छोड़ देते हैं, पढ़ाते ही नहीं है। और कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में पूछता है कंपटीशन एग्जाम में, नीट में, IIT में कि ये ग्रेजिंग इमरजेंस का कंडीशन क्या है। तो ग्रेजिंग इमरजेंस का कंडीशन इंसिडेंट एंगल बराबर Critical angle होगा, समझ जाना ग्रेजिंग इमरजेंस का कंडीशन लागू हो जाएगा। क्लियर है? चलिए बिल्कुल बढ़िया। अब, अब एक और केस ले रहे हैं, अब एक और केस ले रहे हैं बच्चों, क्या आपको यहां दिखेगा? साइड में देखते हैं, दिख रहा है? चलिए थोड़ा सा इसको कैमरा को इधर कर देते हैं तो दिखने लगेगा। ओके चलिए अब एक और केस ले रहे हैं, एक और केस ले रहे हैं, दिख रहा है? ओके हाँ। अब एक और केस ले रहे हैं, इस इंटरफेस को थोड़ा और बढ़ा रहे हैं, इस इंटरफेस को थोड़ा और बढ़ा रहे हैं, इन, इस इंटरफेस को थोड़ा और बढ़ा रहे हैं। And this is a normal, this is a normal, this is a normal.
इसको हमने केस फोर का नाम दिया, इसको हमने केस फोर का नाम दिया। अब सुनना, इस इंसिडेंट एंगल को यदि हम, इस इंसिडेंट एंगल को यदि हम Critical angle से और बढ़ाएं, इस इंसिडेंट एंगल को यदि हम Critical angle से और बढ़ाएं, कहने का मतलब यह है कि इस इंसिडेंट एंगल को अगर हम, इस इंसिडेंट एंगल को अगर हम, इस इंसिडेंट एंगल को अगर हम Critical angle से बढ़ा दें, यानी इस आई को अगर हम Critical angle सी से बड़ा कर दें, इस इंसिडेंट एंगल आई को अगर हम Critical angle से बढ़ा दें, तो अब क्या होगा कि ये जो रिफ्रैक्टेड लाइट रे हैं, अब ये जो रिफ्रैक्टेड लाइट रे हैं वो और किधर बैंड कर जाएगा, क्योंकि धीरे धीरे ऐसे बैंड कर रहा था, तो अब ये किधर आ जाएगा, अब ये डेंसर मीडियम में ही आ जाएगा, यानी ये रिफ्रैक्टेड लाइट रे किधर बेंड कर जाएंगे। देखो Critical angle पर रिफ्रैक्टेड लाइट रे बिल्कुल इंटरफेस पे था, अब जब इंसिडेंट एंगल को Critical angle से बढ़ा दिए तो अब ये रिफ्रैक्टेड लाइट रे किधर मुड़ जाएगा, किधर बेंड कर जाएगा बच्चों, उसी मीडियम में बेंड कर जाएगा जिस मीडियम से इंसिडेंट लाइट रे आया है। ये हमारा इंसिडेंट एंगल आई और ये हमारा refracted angle I, refracted angle R. अब यहां पर क्या हो गया, याद करो, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश का परावर्तन। जब प्रकाश एक माध्यम से, एक मीडियम से चलकर किसी दूसरे मीडियम से टकराती है तो टकराने के बाद वापस लाइट रे उसी मीडियम में लौट आती है, तो समझ लेना रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट हो रहा है। तुम यहां देखो, ये डेंसर मीडियम था बच्चों, ये डेंसर मीडियम था मीडियम टू, और ये रेरर मीडियम था मीडियम वन, ये रेरर मीडियम था medium one. Light ray, incident light ray denser medium में टकराया और वापस डेंसर मीडियम में ही लौट आया। इसका मतलब यहां पर क्या हो गया, रिफ्लेक्शन। क्या हो गया, रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन नहीं रिफ्लेक्शन हो गया। और रिफ्रैक्शन में रिफ्लेक्शन जब होता है, रिफ्रैक्शन में रिफ्लेक्शन जब होता है, प्रकाश के अपवर्तन में जब प्रकाश का परावर्तन होता है तो उसे ही टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहा जाता है। तो यहां पर क्या हो गया, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो गया। क्या हो गया बच्चों, total internal reflection, T I R हो गया। क्या हो गया, टी आई आर हो गया। यही टी आई आर हो गया। कितने लोगों को समझ में आया, कमेंट करके बताइए।
कितने लोगों को समझ में आया बच्चों, कमेंट करके बताइए। This is, this condition is T I R, total internal reflection. Sumit Vanwal, Anjali Gupta, और लोग बताएं, और लोग बताएं। ऋचा, उत्पल, इशिका, पल्लवी, देख लो कितना आसान कॉन्सेप्ट है Critical angle का और टीआईआर का, लेकिन टीचर्स इनको इतना ज्यादा कॉम्प्लेक्स करके बताते हैं, इतना ज्यादा जटिल करके बताते हैं कि लोगों को समझ में नहीं आता है कि टीआईआर है क्या। कितना आसान है टीआईआर। हुआ क्या, एक बार सारे, सारे केसेस को एक बार रिपीट कर रहे हैं। हमने क्या किया, हमने इंसिडेंट एंगल को धीरे-धीरे बढ़ाया। अब ध्यान से सुनना, एक बार फिर से इसको हम रिवाइज करवा रहे हैं। हमने धीरे-धीरे क्या किया, इंसिडेंट एंगल को बढ़ाया। तो इंसिडेंट एंगल बढ़ाने पर रिफ्रैक्टेड एंगल भी बढ़ेगा, यानी आई बढ़ाने पर आर भी बढ़ेगा। तो एक समय ऐसा आएगा कि आई बढ़ाते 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 एक समय ऐसा आएगा कि आर बढ़ते बढ़ते आर बढ़ते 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 वो इंटरफेस से ओवरलैप कर जाएगा, यानी आर 90 डिग्री हो जाएगा। तो जिस इंसिडेंट एंगल पर आर 90 डिग्री हो जाए उस इंसिडेंट एंगल को Critical angle बोलते हैं। अब यदि, अब यदि इंसिडेंट एंगल को Critical angle से बढ़ा दें, अब यदि इंसिडेंट एंगल को और Critical angle से भी बढ़ा दें, तो ये जो इंटरफेस से ओवरलैप किया था वो कहाँ चला जाएगा, वो इधर बेंड कर जाएगा। यानी लाइट रे जिस मीडियम में, जिस मीडियम से आ रहा है टकराकर वापस उसी मीडियम में जा रहा है, तो ये क्या कहलाता है, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट कहलाता है। तो रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट में जब रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट की घटना होती है तो उसको, उसका नाम दिया गया टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। अब देखो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में तीन वर्ड है, टोटल, इंटरनल रिफ्लेक्शन, इन तीनों वर्ड का मतलब आपको समझाते हैं। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में तीन वर्ड है। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में तीन वर्ड है। टोटल का मतलब 100% इंसिडेंट लाइट रे, 100% इंसिडेंट लाइट रे रिफ्लेक्ट होकर उसी मीडियम में लौट आया जिस मीडियम में इंसिडेंट लाइट रे आया था। तो टोटल का मतलब 100%, इसका मतलब 100% इंसिडेंट लाइट रे जिस मीडियम से आया है इंटरफेस पे टकराने के बाद वापस उसी मीडियम में आ गया, यानी 100 का 100%, 100 का 100% इंसिडेंट लाइट रे का उसी मीडियम में रिफ्लेक्शन हो गया। तो टोटल का मतलब 100%, इंटरनल का मतलब सारा तो इंटरनल ही हो रहा है ना, एक्सटर्नल कब होता? जब ये इस मीडियम में होता तो वो एक्सटर्नल होता, लेकिन सारा अंदर अंदर ही हो गया, सारा अंदर अंदर ही हो गया, बाहर तो लाइट रे गया ही नहीं। अरे बाहर तो लाइट रे गया ही नहीं, सारा अंदर अंदर ही हो गया। तो अंदर को क्या बोलते हैं? इंटरनल। तो इंटरनल और रिफ्लेक्शन तो, तो समझते ही हो, bouncing back of light is called as reflection. तो ये तीनों वर्ड का मतलब है, टोटल का मतलब 100%, इंटरनल का मतलब हर चीज अंदर ही हो रहा है, बाहर कुछ भी नहीं हो रहा है, और रिफ्लेक्शन का मतलब जानते हो, bouncing back of light is called as reflection. Clear हो गया? तो बताइए टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन अच्छे से क्लियर हो गया? कमेंट करके बताइए। ओके, क्लियर है? उत्पल, अंजलि, सुमित, सिमरन। तो भैया यही था Critical angle का कॉन्सेप्ट और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का कॉन्सेप्ट। Critical angle का और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का यही कॉन्सेप्ट था, यही कॉन्सेप्ट। तो डेफिनेशन क्या बना, अभी हम डेफिनेशन भी लिखेंगे। Critical angle का डेफिनेशन क्या बना? तो Critical angle का डेफिनेशन बना कि वैसा इंसिडेंट लाइट रे, सॉरी, वैसा इंसिडेंट एंगल जिस एंगल पर रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री हो जाए और रिफ्रैक्टेड लाइट रे इंटरफेस से ओवरलैप कर जाए, तो ऐसे इंसिडेंट एंगल को Critical angle कहा जाता है और लाइट में होने वाली इस प्रकार की घटना को ग्रेजिंग इमरजेंस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Grazing emergence. इसका हिंदी कोई फिक्स नाम नहीं है, इसलिए इसका हमने हिंदी नहीं लिखा। अब टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का डेफिनेशन, जब इंसिडेंट एंगल को Critical angle से बढ़ा दिया जाए तो, तो इंसिडेंट एंगल जिस माध्यम से, जिस मीडियम से आ रही है, इंटरफेस से टकराने के बाद वापस उसी मीडियम में लौट आती है, प्रकाश में होने वाली इस प्रकार की घटना को टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहा जाता है। बिल्कुल सिंपल सा है, लेकिन यहां पर समझने वाली बात यह है, समझने वाली बात यह है कि Critical angle और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन केवल और केवल तभी संभव है, केवल और केवल तभी संभव है जब incident light ray denser medium से रेरर मीडियम में जा रहा हो। यह समझने वाली बात है। सबसे ज्यादा जरूरी समझने वाला बात यही है कि Critical angle और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कब पॉसिबल है, जब incident light ray denser medium से रेरर मीडियम में जाएगा।
तभी ये पॉसिबल है। Otherwise incident ray rarer medium से जब डेंसर मीडियम में आएगा तो ना ही Critical angle मिलेगा और ना ही टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन मिलेंगे। तो कंडीशन क्या है? Critical angle और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के होने का कंडीशन एक ही कंडीशन है कि light incident light ray denser medium से रेरर मीडियम में जा रहा हो, तभी पॉसिबल है Critical angle मिलने का और तभी पॉसिबल है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होने का। तो ये हमेशा अपने दिमाग में बैठाकर चलना कि डेंसर मीडियम से रेरर मीडियम में जब इंसिडेंट लाइट रे जाएगा तभी Critical angle भी संभव है और तभी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन टीआईआर भी संभव है। अदरवाइज जब incident light ray rarer medium से डेंसर मीडियम में जाएगा तो Critical angle ही नहीं मिलेगा, और जब Critical angle नहीं मिला तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन भी नहीं मिलेगा। तो बताइए ये बात कितने लोगों को समझ में आया? बताइए बच्चों, ये कंडीशन वाली बात कितने लोगों को समझ में आया, कमेंट करके बताइए। सुमित, प्रीति, अंजलि, सिमरन, ईशिका, रीचा, उत्पल, आदित्य, क्लियर है? आकाश, चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम डेफिनेशन लिखेंगे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब Critical angle का डेफिनेशन लिखेंगे और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का डेफिनेशन लिखेंगे। क्लियर है? चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों, डेफिनेशन लिखेंगे। चलो I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलो इन दोनों को रहने देते हैं, इन दोनों डायग्राम को रहने देते हैं। क्लियर है? Critical angle वाला और Critical angle वाला और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन वाला डायग्राम को रहने देते हैं। क्लियर है? चलिए अब हम लोग डेफिनेशन लिखेंगे। डेफिनेशन कई बार डेफिनेशन बोर्ड एग्जाम में पूछा गया, कई बार टीआईआर का डेफिनेशन, Critical angle का डेफिनेशन टू मार्क्स में। तो सबसे पहले डेफिनेशन देखेंगे Critical angle का। हिंदी में क्रांतिक कोण बोलते हैं, क्रांतिक कोण। Definition, definition at that angle of incident, at that angle of incidence I, at that angle of incident I, at that angle of incident I, refracted angle, refracted angle R will be 90 degree, will be 90 degree. That incident angle, that incident angle is called as critical angle, is called as critical angle. और Critical angle वाले डेफिनेशन में क्रिटिकल ये डायग्राम बना लेना, Critical angle वाले डेफिनेशन में Critical angle वाला रे डायग्राम बना लेना एग्जाम में। क्लियर है? हम एक बार बना ही दिए, दोबारा नहीं बनाएंगे। चलिए, it is represented by या it is denoted by, it is denoted by C या फिर आईसी। किसी किसी बुक में सी से रिप्रेजेंट किया जाता है Critical angle को और किसी किसी बुक में आईसी से रिप्रेजेंट किया जाता है। हम ये सिंबल ज्यादा यूज करेंगे, सी वाला। किसी किसी बुक में आईसी से भी रिप्रेजेंट करते हैं Critical angle को, तो जो मर्जी आप उससे कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। हिंदी में भी लिख देते हैं, वैसा, वैसा आपतन कोण जिस पर अपवर्ती, अपवर्तन कोण, जिस पर अपवर्तन कोण 90 डिग्री हो जाए, उस आपतन कोण को ही, उस आपतन कोण को ही क्या कहा जाता है? क्रांतिक कोण। उस आपतन कोण को ही क्रांतिक कोण कहा जाता है। यानी जिस एंगल पर, जिस इंसिडेंट एंगल पर आर कितना हो जाए 90 डिग्री, जिस इंसिडेंट एंगल पर आर कितना हो जाए 90 डिग्री, उस इंसिडेंट एंगल को Critical angle कहा जाता है। उस इंसिडेंट एंगल को Critical angle यानी सी कहा जाता है। तो आई बराबर C। When आर बराबर 90 डिग्री, आई बराबर सी वेन आर बराबर 90 डिग्री, यानी आई कब सी के बराबर होगा? जब आर 90 डिग्री होगा। क्लियर है? और कंडीशन क्या है? Critical angle होने का कंडीशन, इंसिडेंट लाइट रे हमेशा डेंसर से रेरर में जाएगा तो ही Critical angle होगा और तो ही, तो ही टीआईआर होगा। बताइए कितने लोगों को Critical angle का डेफिनेशन अच्छे से क्लियर हो गया, कमेंट करके बताइए। कितने लोगों को Critical angle का डेफिनेशन क्लियर हो गया, कमेंट करके बताइए। बताओ बच्चों। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके अंदर Critical angle वाला रे डायग्राम बना लेना, इसके अंदर Critical angle वाला रे डायग्राम बना लेना। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम लोग टीआईआर का डेफिनेशन लिखेंगे। टीआईआर का डेफिनेशन, टीआईआर का डेफिनेशन। चलिए ओके, अब हम डेफिनेशन देख रहे हैं टीआईआर का, क्रिट-, अ, total internal reflection, total internal reflection का हम लोग क्या कर रहे हैं, यानी टीआईआर, टीआईआर का हम लोग डेफिनेशन लिख रहे हैं। When, when incident angle I is greater than is greater than critical angle C, when incident angle I is greater than, when incident angle I is greater than C, यानी कि that is, that is क्या, that is I is greater than C. When incident angle I is greater than critical angle C, then, then incident ray reflect back on same medium, then incident ray reflect back on same medium which it comes from, which it comes from. जिस मीडियम से आया है वापस टकराकर उसी मीडियम में लौट जाता है। Reflect by, reflect back on same medium, reflect back in same medium which it comes from. This phenomena, this phenomenon of light is called as total internal reflection. Total internal reflection, total internal reflection, short में T I R, total internal reflection, T I R, T I R. और इसके लिए क्या incident angle is greater than critical angle होना चाहिए, तभी टी आई आर होगा। इंसिडेंट एंगल Critical angle से ज्यादा होगा तभी टी आई आर होगा। ओके, तो समझना यहां पर टी आई आर कब होगा, जब I is greater than C होगा। और Critical angle कब होगा, जब आर 90 डिग्री हो तो आई बराबर सी होगा। क्लियर है कितने लोगों को? चलो हिंदी में भी लिख देते हैं डेफिनेशन। जब आपतन कोण क्रांतिक कोण से ज्यादा हो जाता है तब, ज्यादा हो जाता है तब अपवर्तित किरण संपर्की सतह मतलब इंटरफेस, संपर्की सतह मतलब इंटरफेस से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौट जाती है जिस माध्यम से आती है, जिस माध्यम से आती है उसे ही प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहा जाता है, उसे ही प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहा जाता है। बताइए बच्चों कितने लोगों को टीआईआर का डेफिनेशन अच्छे से क्लियर हो गया? बताइए कितने लोगों को टीआईआर का डेफिनेशन अच्छे से क्लियर हो गया? टीआईआर वाले में टीआईआर का रे डायग्राम बना लेना, टीआईआर वाले में टीआईआर का रे डायग्राम बना लेना। क्लियर है? चलिए, अंजलि, उत्पल, सिमरन, प्रीति, रीचा, ईशिका, सुमित, पल्लवी, चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों। Critical angle में Critical angle का रे डायग्राम बना लेना, टीआईआर वाले में टीआईआर वाले में टीआईआर का रे डायग्राम बना लेना। अब डेफिनेशन हम ग्रेजिंग इमरजेंस का भी लिख देते हैं। अब हम ग्रेजिंग इमरजेंस का भी डेफिनेशन लिख देते हैं। Grazing emergence when, when incident angle is equal to critical angle, यानी I बराबर C and refracted angle R is 90 degree, that is R बराबर 90 degree, then, then refracted ray, then refracted ray, then refracted ray goes, then refracted ray goes, goes by या goes from overlapping, overlapping on interface, interface, between two medium, interface between two medium, मतलब ये जो रिफ्रैक्टेड रे है वो इंटरफेस पे ओवरलैप करते हुए पास करता हो, then refracted ray goes from overlapping on interface, go overlapping with interface कर लेना, overlapping with interface between two medium, this phenomena of light, this phenomena of light, of light is called as grazing emergence, grazing emergence, grazing emergence, emergence. यानी जब रिफ्रैक्टेड लाइट रे ओवरलैप करते हुए जाए इंटरफेस के साथ, तो लाइट में होने वाली इस प्रकार की घटना को क्या बोलते हैं? ग्रेजिंग इमरजेंस। यानी ग्रेजिंग का मतलब छूते हुए, स्पर्श करते हुए। किसको स्पर्श करते हुए? इंटरफेस को स्पर्श करते हुए जब जाए तो उस क-, घटना को, प्रकाश में होने वाली उस घटना को ग्रेजिंग इमरजेंस कहा जाता है। और ये कब होगा? जब इंसिडेंट एंगल Critical angle के बराबर होगा। जब इंसिडेंट एंगल किसके बराबर होगा? Critical angle के बराबर होगा, तभी ग्रेजिंग इमरजेंस होगा। और उस केस में आर कितना डिग्री होगा? 90 डिग्री। उस केस में आर कितना होगा? 90 डिग्री। तो जब, जब आई Critical angle के बराबर होगा, आर 90 डिग्री के बराबर होगा, तभी ग्रेजिंग इमरजेंस की घटना होगी, अदरवाइज घटना नहीं होगी। तो बताइए कमेंट करके कितने लोगों को ग्रेजिंग इमरजेंस का डेफिनेशन अच्छे से क्लियर हो गया? क्लियर है? चलिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों। अब हम कंडीशन भी लिखा देते हैं कि क्या कंडीशन होना चाहिए Critical angle होने का, टीआईआर होने का, ग्रेजिंग इमरजेंस होने का। कंडीशन, मेन कंडीशन क्या है कि इंसिडेंट रे डेंसर से रेयरर में जाना चाहिए। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कंडीशन लिखवा देते हैं। चलो ले लिए स्क्रीनशॉट। चलो Conditions for critical angle, TIR and grazing emergence, ये तीनों होने का कंडीशन, तीनों के लिए कॉमन कंडीशन, तीनों के लिए common condition, it must be incident ray goes from denser medium to rarer medium, to rarer medium. It must be, it must be incident ray goes from denser medium to rarer medium. इसका मतलब ये है कि TIR critical और ग्रेजिंग इमरजेंस होने के लिए इंसिडेंट रे को डेंसर मीडियम से रेरर मीडियम में जाना चाहिए, तब ये पॉसिबल है तीनों, अदरवाइज पॉसिबल नहीं है, अदरवाइज पॉसिबल नहीं है। क्लियर है? चलिए अगर हम अलग-अलग करके देखें, अलग-अलग करके देखें, अगर हम कंडीशन फॉर, कंडीशंस फॉर या कंडीशंस ऑफ critical angle को केवल देखें शुरू में, तो पहला कंडीशन तो यही होगा, इसको छाप लेना पहला कंडीशन में सेम यही वाला, यानी इंसिडेंट लाइट रे डेंसर से रेरर में जाना चाहिए, डेंसर से रेरर में जाना चाहिए इंसिडेंट रे को। इंसिडेंट रे को कहां से कहां जाना चाहिए? डेंसर से रेरर में जाना चाहिए। दूसरा कंडीशन, critical angle कब होगा? When are बराबर 90 डिग्री होगा, then I critical angle के बराबर होगा। ये कंडीशन भी होना चाहिए। जब आर 90 डिग्री हो तब आई critical angle के बराबर होगा। और पहला कंडीशन तो है ही कि इंसिडेंट लाइट रे डेंसर से रेरर में जाना चाहिए। अगर हम कंडीशन देखें, condition of, conditions of grazing emergence का, ग्रेजिंग इमरजेंस का, अगर हम ग्रेजिंग इमरजेंस का कंडीशन देखें तो पहला कंडीशन तो यही होगा, डेंसर से रेरर में जाना चाहिए, किसको? इंसिडेंट एंगल, इंसिडेंट रे को। और दूसरा कंडीशन आई बराबर सी होना चाहिए एंड are बराबर 90 डिग्री होना चाहिए। यानी जो कंडीशन Critical angle होने का वही same to same condition grazing emergence के लिए भी, क्योंकि Critical angle होता है तभी तो ग्रेजिंग इमरजेंस होता है। क्लियर हो गया? और थर्ड अगर हम बात कर लें condition of TIR, TIR का कंडीशन, तो पहला कंडीशन तो सेम कि इंसिडेंट लाइट रे को डेंसर मीडियम से रेरर मीडियम में जाना चाहिए, इंसिडेंट रे को डेंसर मीडियम से रेरर मीडियम में जाना चाहिए। और दूसरा condition I is greater than C होना चाहिए, दूसरा condition I is greater than C होना चाहिए, दूसरा condition I is greater than C होना चाहिए, दूसरा condition I is greater than C होना चाहिए। तो Critical angle और इमरजेंस होने के लिए, ग्रेजिंग इमरजेंस होने के लिए आई सी के बराबर होना चाहिए और टीआईआर होने के लिए आई सी से ज्यादा होना चाहिए, आई सी से ज्यादा होना चाहिए, Critical angle से ज्यादा होना चाहिए। अगर आपसे एक छोटा सा चीज पूछे, अगर आपसे एक छोटा सा चीज पूछे बच्चों, अगर आपसे एक छोटा सा चीज पूछे कि conditions for, condition for simple refraction, simple refraction, condition for simple refraction, यानी अभी तक जो हम रिफ्रैक्शन पढ़ते आ रहे हैं सिंपल रिफ्रैक्शन, उसके लिए क्या कंडीशन है? क्या उसके लिए ये कंडीशन होगा कि केवल इंसिडेंट लाइट रे डेंसर से रेरर में ही जाना चाहिए? ना ना, डेंसर से रेरर में भी जाता है तब भी रिफ्रैक्शन होता है, रेरर से डेंसर में जाता है तब भी रिफ्रैक्शन होता है। तो इसके लिए ये कंडीशन तो वैलिड नहीं है कि केवल डेंसर से रेरर में ही रिफ्रैक्शन होगा। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन और ग्रेजिंग इमरजेंस डेंसर से रेरर में जाने पर होता है, पर सिंपल रिफ्रैक्शन चाहे इंसिडेंट लाइट रे डेंसर से रेरर में जाए, चाहे इंसिडेंट लाइट रे डेंसर से रेरर में जाए या फिर रेरर से डेंसर में आए, दोनों केस में, दोनों केस में सिंपल रिफ्रैक्शन होगा। दूसरा कंडीशन क्या है? दूसरा कंडीशन इंपॉर्टेंट है और यही कंडीशन हम न्यूमेरिकल में यूज करेंगे। टीआईआर Critical angle के ऊपर जो हम न्यूमेरिकल करेंगे उसमें सिंपल रिफ्रैक्शन का ये कंडीशन यूज करेंगे। देखो, अगर आई बराबर सी होता है तो ग्रेजिंग इमरजेंस होगा, I is greater than C होता है तो टीआईआर होगा। तो रिफ्रैक्शन कब होगा? जब आई लेस देन सी होगा। जब तक आई सी से छोटा होगा तब तक रिफ्रैक्शन होगा, तब तक क्या होगा? रिफ्रैक्शन।
हमेशा याद रखना कि जब तक आई सी से छोटा है तब तक रिफ्रैक्शन होगा, और जब आई सी के बराबर हो जाएगा ग्रेजिंग इमरजेंस होगा, और जब आई सी से ज्यादा हो जाएगा तो टीआईआर हो जाएगा। बताइए ये कंडीशन कितने लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया, कमेंट करके बताओ। ये कंडीशन अच्छे से कितने लोगों को क्लियर हो गया, कमेंट करके बताओ। अनु कुमारी आ, बोल रही है सर आपके ITF लेक्चर टेन के वीडियो में साउंड नहीं आता है। हाँ, ITF टेन जब हम पढ़ा रहे थे तो लाइव क्लास जब हम लिए थे, अनु आप जो भी हो, I don't know you, but आपके सवालों का जवाब हम दे देते हैं। जब हम ITF टेन पढ़ा रहे थे तो लाइव ही पढ़ा रहे थे, तो लाइव जब पढ़ा रहे थे तो बिल्कुल सही था, उस दिन की बात कर रहे हैं। लेकिन जब लाइव पढ़ाने के बाद जो ऑटोमेटिक वीडियो अपलोड हो जाता है ना यूट्यूब पे, उसमें पता नहीं क्या टेक्निकल फॉल्ट हुआ कि वीडियो तो रिकॉर्ड, वीडियो तो अपलोड हो गया यूट्यूब पे, पर उसका ऑडियो नहीं रिकॉर्ड हो पाया। हमने बहुत कोशिश किया पर नहीं हुआ, तो उसको वैसे ही छोड़ दिए। क्लियर है? तो इस कारण से ITF टेन का वीडियो में वॉइस नहीं आ पाया, रिकॉर्डेड वाले में, लाइव वाले में तो आया ही था। क्लियर है? चलिए ओके, चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों, स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट, सारे लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सारे लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब देखो जल्दी जल्दी हम एक बात रख देते हैं, जल्दी जल्दी एक बात रख देते हैं। जब आई लेस देन सी होगा तो सिंपल रिफ्रैक्शन होगा, समझना, ये याद रखना बच्चों। जब आई लेस देन सी होगा, सी क्या है? Critical angle. जब आई सी से छोटा होगा तो सिंपल रिफ्रैक्शन होगा, जब आई सी के बराबर होगा तो ग्रेजिंग इमरजेंस होगा। क्या होगा? Grazing emergence.
और जब आई ग्रेटर देन सी होगा तो टी आई आर होगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ये चीज हमेशा याद रखना, शॉर्ट में इसको क्या बोल रहे हैं, टी आई आर। ये तीन चीज हमेशा याद रखना बच्चों, ये तीन चीज हमेशा याद रखना, न्यूमेरिकल में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा, न्यूमेरिकल में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। कब सिंपल रिफ्रैक्शन होगा, कब ग्रेजिंग इमरजेंस होंगे, कब टी आई आर होगा, वो डिपेंड करता है आई के वैल्यू पे, आई के वैल्यू पे। जब आई लेस देन सी होगा तो सिंपल रिफ्रैक्शन, जब आई सी के इक्वल होगा, जब आई सी के इक्वल होगा ग्रेजिंग इमरजेंस, ग्रेजिंग इमरजेंस, और जब आई ग्रेटर देन सी होगा तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। बताइए ये चीज कितने लोगों को क्लियर हो गया, कमेंट करके बताओ ये चीज कितने लोगों को क्लियर हो गया। और ग्रेजिंग इमरजेंस में तो पता ही है ना, ग्रेजिंग इमरजेंस में तो पता ही है, इंटरफेस से ओवरलैप करते हुए रिफ्लेक्टेड लाइट रे पास करेगा। चलिए अब Critical angle को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला डिराइव कर रहे हैं। Critical angle को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला कितना, कितना Critical angle, मतलब आर 90 डिग्री होगा। जब आर 90 डिग्री होगा तो इंसिडेंट एंगल Critical angle के बराबर होगा, तो वो कितना होगा भैया ये तो मालूम करना है ना, ये तो कैलकुलेट करना है, इस पर न्यूमेरिकल आता है। तो हम क्या फॉर्मूला, किसका फॉर्मूला डिराइव करेंगे? हम लोग फॉर्मूला डिराइव करेंगे, derive the formula of critical angle, derive the formula of critical angle C. C calculate करने के लिए हम लोग फॉर्मूला डिराइव कर रहे हैं। चलिए अगर हम रे डायग्राम की बात करें तो एक इंटरफेस हो गया, this is, uh, this is rarer medium, medium 1, this is rarer medium and medium 2, uh, this is denser medium.
और we know this is normal and we know that critical angle होने के लिए ये अति आवश्यक है कि इंसिडेंट लाइट रे डेंसर से रेरर में जाना चाहिए। तो इंसिडेंट लाइट रे डेंसर से रेरर में जाएगा और Critical angle होने के लिए ये चीज रिफ्रैक्टेड रे बिल्कुल इंटरफेस के से ओवरलैप करेगा, तो ये एंगल आई और यही सी के बराबर होगा और ये आर कितना हो जाएगा 90 degree and this is a normal, this is a normal. अब हमें यही सी निकालना है, यही Critical angle निकालना है। और ये हमारा क्या है, ये रिफ्रैक्टेड एंगल, रिफ्रैक्टेड रे है। इसी घटना को ग्रेजिंग इमरजेंस बोल रहे हैं। ये इंसिडेंट रे है। जिस इंसिडेंट एंगल पर आर 90 डिग्री हो जाए वही Critical angle C है, उसी सी को निकालना है। ये डेंसर मीडियम, ये रेरर मीडियम, और लाइट रे को डेंसर से ही रेरर में जाना चाहिए, तभी Critical angle मिलेगा, अगर अदरवाइज नहीं मिलेगा। तो चलिए सी निकालना है, तो इसके लिए स्नेल्स लॉ अप्लाई करेंगे। Snell's law, applying Snell's law, applying Snell's law, critical angle formula derive करने के लिए स्नेल्स लॉ का हेल्प लेते हैं, बिना इनके Critical angle का फॉर्मूला डिराइव नहीं हो पाएगा। चलिए क्लियर है? तो बड़ा आसान सा हमने इनका फॉर्मूला यूज करने के लिए बताया था, म्यू वन साइन आई बराबर म्यू टू साइन are. तो सिंपल सा, जिसका मान लेते हैं ये डेंसर मीडियम है तो, अ, इसका मान लेते हैं इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू है और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है, तो रेरर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को म्यू वन मान लिए और डेंसर मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को म्यू टू मान लिए। क्या मान लिए? Mu two. तो जिस मीडियम का आप रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेते हो, स्नेल्स लॉ को अप्लाई करने का एक आसान तरीका बता, बताए थे, म्यू वन साइन आई बराबर म्यू टू साइन are. इसका मतलब क्या, जिस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ले रहे हो साइन के साथ उसी का एंगल लोगे। तो चलिए मान लेते हैं हम ले रहे हैं सेकेंड मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू, यानी डेंसर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू ले रहे हैं, तो साइन के साथ डेंसर मीडियम का एंगल आएगा, तो साइन के साथ डेंसर मीडियम का एंगल आई, क्लियर है, is equal to, अब हम रेरर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ले रहे हैं म्यू वन, तो साइन के साथ आर आएगा, साइन are, इसको इक्वेशन वन मान लो। We know that, we know that ये आई किसके बराबर होगा? सी के बराबर। एंड are किसके बराबर है? 90 डिग्री। तो आर बराबर 90 डिग्री रख दो, इक्वेशन फर्स्ट में आर के जगह 90 डिग्री रख दो और इक्वेशन फर्स्ट में आई के जगह सी रख दो, तो क्या हो जाएगा? म्यू टू साइन आई के जगह C is equal to mu one sine R के जगह 90 डिग्री। तो साइन 90 का वैल्यू 1 होता है, तो यहाँ से mu two sine C is equal to mu one into sine 90 degree 1, तो यहाँ से mu two sine C is equal to mu one, mu two sine C is equal to mu one, तो यहाँ से sine C is equal to mu one divided by mu two. This is the formula of critical angle, this is the formula of critical angle. यही Critical angle का फॉर्मूला आ गया, यही Critical angle का फॉर्मूला आ गया। तो Critical angle का फॉर्मूला क्या मिला? Sine C is equal to mu one divided by mu two. Numerical में म्यू वन दिया जाएगा, म्यू टू दिया जाएगा, वैल्यू रख दोगे, साइन सी बराबर मिलेगा, तो सी बराबर हमें मिल जाएगा, कोई ना कोई एंगल मिलेगा। तो Critical angle तो एंगल ही होता है। तो यहाँ से, यहाँ से Critical angle का फॉर्मूला क्या मिल गया? साइन सी बराबर म्यू वन बटा म्यू टू। याद रखने का तरीका बता रहे हैं, याद रखने का तरीका, याद रखने का तरीका, जो तरीका बता रहे हैं कभी नहीं भूलोगे, उस तरीके से बता रहे हैं हम। Critical angle के फॉर्मूला को याद रखने का तरीका, Critical angle के फॉर्मूला को याद रखने का तरीका, साइन सी बराबर क्या दिया हुआ है? म्यू वन, क्या आया? म्यू वन बटा म्यू टू। अब ध्यान से देखना तो म्यू वन किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है? रेयरर मीडियम का। म्यू टू किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है? डेंसर मीडियम का। इसका मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स न्यूमरेटर में किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? रेयरर मीडियम का, डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर में किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? डेंसर मीडियम का। किसका? डेंसर मीडियम का। तो हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना कि Critical angle साइन सी बराबर न्यूमरेटर में रेयरर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, डिनोमिनेटर में डेंसर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। न्यूमरेटर में रेयरर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, डिनोमिनेटर में डेंसर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। क्लियर हो गया? अगर suppose that as for example, as for example कि अगर मान लेते हैं कि रेयरर मीडियम एयर है, रेयरर मीडियम एयर है और डेंसर मीडियम कोई दूसरा है, और जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लेते हैं म्यू है, रेयरर मीडियम एयर है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 होता है और डेंसर मीडियम में कोई और मीडियम है, वाटर हो, ग्लास हो, डायमंड हो, कुछ भी हो, उसका मान लेते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है। तो बताओ Critical angle का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? साइन सी बराबर refractive index of air divided by refractive index of other medium. तो अदर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमने म्यू मान लिया, तो एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होता है, तो वन बटा म्यू। तो साइन सी बराबर हम क्या लिख सकते हैं? वन बटा म्यू। ये कब वैलिड है? साइन सी बराबर वन बटा म्यू कब वैलिड है? जब रेरर मीडियम में एयर दिया हो। साइन सी बराबर वन बटा म्यू फॉर्मूला कब वैलिड है? जब रेरर मीडियम में एयर दिया हो। बताइए कितने लोगों को ये Critical angle का फॉर्मूला अच्छे से क्लियर हो गया? बताइए कमेंट करके कितने लोगों को ये Critical angle का फॉर्मूला अच्छे से क्लियर हो गया। अंजलि, रीचा, प्रीति, सिमरन, इशिका, पल्लवी, आदित्य, और लोग बताएँ। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम लोग न्यूमेरिकल पे आते हैं। अब हम लोग न्यूमेरिकल पे आते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम लोग न्यूमेरिकल पर आते हैं, न्यूमेरिकल पर। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम लोग न्यूमेरिकल पर आते हैं। Critical angle याद रखने का तरीका, साइन सी बराबर न्यूमरेटर में रेरर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, डिनोमिनेटर में डेंसर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। बस न्यूमरेटर में रेरर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, डिनोमिनेटर में डेंसर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, हमेशा याद रखना। चलिए साइन सी बराबर वन बटा म्यू कब होगा? जब रेरर मीडियम में एयर दिया हो तभी लिखना साइन सी बराबर वन बटा म्यू, अदरवाइज नहीं।
चलिए बच्चों, तो अब हम लोग न्यूमेरिकल पे जंप कर रहे हैं। हो गया थ्योरी खत्म, हो गया थ्योरी खत्म। अब हम लोग न्यूमेरिकल पे आते हैं। अच्छा, न्यूमेरिकल से पहले एक दो एग्जाम्पल बता देते हैं कि कहाँ कहाँ टी आई आर होता है। क्लियर है? बस याद रख लेना उसको। Example of T I R, T I R कहाँ कहाँ होता है, एक दो एग्जाम्पल। पहला मिराज, बोले तो मारीचिका। आप लोग टेंथ क्लासेस में पढ़े होंगे मारीचिका क्या होता है। दृष्टि भ्रम बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? दृष्टि भ्रम। हमें दृष्टि भ्रम होता है गर्मियों के मौसम में, मतलब जब हॉट समर होता है, हॉट समर बहुत ज्यादा गर्मी होता है, तो गर्मियों के मौसम में हमें दृष्टि भ्रम होता है। जब हम रोड पे चलते चलते हैं या फिर रेगिस्तान में चलते हैं तो हमें क्या लगता है कि आगे चलकर पानी जैसा दिखाई देता है। वो किसके कारण ऐसा भ्रम होता है? ये भ्रम उत्पन्न होता है टी आई आर के कारण, जिसको हम लोग मिराज का नाम दिए और हिंदी में मारीचिका बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मारीचिका। बताओ कमेंट करके कितने लोगों को ये चीज क्लियर हो गया। ये किसके कारण होता है? टी आई आर के कारण। आप बस बस से या बाइक वाइक से या वाई मतलब फोर व्हीलर टू व्हीलर किसी भी तरीके से जब आप जाते हो तो जब आप, आ, जब आप आ, जब आप देखते हो सामने, जब लंबा रोड रहता है गर्मियों के मौसम में, तो देखते होगे कि आगे चलकर पानी पानी जैसा दिखाई देता है रोड पर, लेकिन जब वहां पहुंचते हो तो वो पानी और आगे दिखाई देता है। एक्चुअल में वहां पर कोई पानी ही नहीं होता है। वो मेरे मन का एक दृष्टि भ्रम है, जिसको हम लोग मारीचिका का नाम दिए, मिराज का नाम दिए। क्लियर है? तो ये किसके कारण हो रहा है? ड्यू टू टी आई आर के कारण। किसके कारण हो रहा है? Due to T I R, due to T I R. और दूसरा एग्जाम्पल ऑलरेडी हमने पढ़ा रखा है, ऑप्टिकल फाइबर में, ऑप्टिकल फाइबर में, ऑप्टिकल फाइबर हिंदी में प्रकाश तंतु, प्रकाश तंतु में याद होगा ऑप्टिकल फाइबर एक ऐसा केबल होता है, optical fibre cable, optical fibre cable बोलते हैं। केबल मतलब वायर, तार। ऑप्टिकल फाइबर केबल एक ऐसा वायर होता है, एक ऐसा केबल होता है जिसमें हम लोग साउंड को ट्रांसमिट करते हैं, सिग्नल को ट्रांसमिट करते हैं, सिग्नल्स को ट्रांसमिट किया जाता है, सिग्नल्स, सिग्नल्स को ट्रांसमिट किया जाता है किसके थ्रू? ऑप्टिकल फाइबर केबल के थ्रू। सिग्नल्स में क्या? सिग्नल्स में वॉइस मतलब ऑडियो, ऑडियो बोल सकते हो, ऑडियो, वीडियो, ऑडियो, वीडियो, ये सब सिग्नल्स होते हैं जो सिंपल वायर से ट्रांसफर नहीं होता है। लाइट वाला, बिजली वाला वायर से आप साउंड को ट्रांसमिट नहीं कर सकते हो एक जगह से दूसरी जगह। आप ऑडियो को, आप वीडियो को ट्रांसमिट नहीं कर सकते हो एक जगह से दूसरी जगह सिंपल बिजली वाले वायर से, इलेक्ट्रिक वायर से। ऑडियो, वीडियो, ये सब सिग्नल्स होते हैं, इनको ट्रांसमिट नहीं किया जा सकता है सिंपल वायर से। फिर आप बोलते हो इंटरनेट, ये, ये भी सिग्नल होते हैं। इंटरनेट जो आप two G, three G, four G करते हो, two G, three G, four G, अब तो फाइव जी आने वाला है, ये सब जिनको आप ब्रॉडबैंड भी बोलते हो, ब्रॉडबैंड, ब्रॉडबैंड, जिसको आप ब्रॉडबैंड का भी नाम देते हो, जो हम लोग, जो हमारे इंस्टीट्यूट में लगे हुए हैं, जिससे हम लाइव ले रहे हैं। तो ये सब जो ट्रांसमिट होते हैं सिग्नल्स फाइबर ऑप्टिकल केबल से, वो टीआईआर के कारण ही होता है। और इसमें जो सिग्नल्स होते हैं ना, ऑप्टिकल फाइबर केबल में जो सिग्नल्स होते हैं वो लाइट, अप्रोक्सीमेटली लाइट के स्पीड से ट्रांसमिट होते हैं। Signals, signals transmit, transmits approximately, approximately equal to speed of light, equal to speed of light, speed of light equal to speed of light. तो मान लेते हैं this is a optical fibre cable, मान लेते हैं this is a optical fibre cable. अब ये कैसे बनते हैं, किस किस मटेरियल से बनते हैं, ये आपको पढ़ना नहीं है, ये इंजीनियरिंग में पढ़ना है। This is optical fibre cable, optical fibre cable जिसको हिंदी में प्रकाश तंतु बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं, प्रकाश तंतु। और इससे जो सिग्नल्स ट्रांसमिट होते हैं वो टीआईआर के कारण से ट्रांसमिट होते हैं और सिग्नल्स अप्रोक्सीमेटली लाइट के स्पीड से ट्रांसमिट होते हैं। इसीलिए हम जिस समय बोलते हैं इंस्टेंटली, इंस्टेंटली उसी समय दूसरे व्यक्ति को मेरा वॉइस पहुँचता है। ऐसा थोड़े होता है कि आज हम बोले और मेरे द्वारा बोले जाने वाला वॉइस का सिग्नल उसको कल मिलता है, ऐसा तो नहीं है ना। आप मोबाइल फोन पे बात करते हो तो मोबाइल फोन पे भी एक सिग्नल्स होते हैं, टावर से कैच करते हैं, वो फाइबर ऑप्टिकल केबल नहीं है, वाईफाई से चलता है, मतलब वो सिग्नल्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से चलता है वो। तो आप फोन पे, मोबाइल फोन पे बोलते हो तो कल सुनाई देता है उसको, क्या उसी समय सुनाई देता है? तो वो किस कारण से होता है? क्योंकि सिग्नल ट्रांसमिट हो रहे हैं लाइट के स्पीड जितने, इसीलिए तुरंत का तुरंत उसके साथ उसके सामने वाले को पहुँच जाता है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, मान लेते हैं this is a light ray, मान लेते हैं ये एयर मीडियम है और इसका, इसका मीडियम अलग है, तो इसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स भी अलग होगा।
इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग होगा, ठीक है, म्यू टू मान लिए, और फिर से एयर है, तो क्या होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है। ये यहाँ पर पड़ा, यहाँ पर पड़ा, ये नॉर्मल है, ये जो एंगल है नॉर्मल के साथ आई, ये ग्रेटर देन सी हो जाता है, जिसके कारण ये बाहर ना जाकर उतने ही एंगल से रिफ्लेक्ट हो जाता है, उतने ही एंगल से। तो ये जितना एंगल उतना ही एंगल, चूँकि रिफ्लेक्शन में आई और आर इक्वल होता है तो उतने ही एंगल से ये ट्रांसमिट हो जाता है। और फिर यहाँ भी टी आई आर हो गया, यानी यहाँ भी I is greater than C, तो यहाँ भी I is greater than C, यहाँ भी नॉर्मल, फिर से I is greater than C, फिर से ये ऐसे हो गया, फिर से यहाँ नॉर्मल, और फिर से ये, ये ऐसे हो गया। तो ये क्या है, ये टी आई आर है। क्या है, टी आई आर। बाहर जा ही नहीं पाता है, लाइट रे बाहर जा ही नहीं पाता है। तो ये सब क्या है, टी आई आर के कारण हो रहा है, टी आई आर के कारण। बताइए कितने लोगों को ऑप्टिकल फाइबर केबल का एग्जाम्पल अच्छे से क्लियर हो गया, कमेंट करके बताइए। कितने लोगों को ऑप्टिकल फाइबर केबल का एग्जाम्पल अच्छे से क्लियर हो गया, कमेंट करके बताइए। अंजलि, सिमरन, पल्लवी, आदित्य, प्रीति, आकर्ष, ओके चल। तो टाइम हो चुका है ज़्यादा, करीब करीब वन एंड हाफ आवर होने वाला है। तो ऐसा करते हैं, वन एंड हाफ आवर तो नहीं हुआ है, एक घंटा बीस मिनट ऑलरेडी हो चुका है। तो क्या करें, न्यूमेरिकल स्टार्ट करें। एग्जाम्पल हो गया, अब न्यूमेरिकल बचा है, न्यूमेरिकल स्टार्ट करें। ओके चलो, तो न्यूमेरिकल कल करेंगे। ओके न्यूमेरिकल कल करेंगे, क्लियर है। और चलो ठीक है, तो Critical angle और टीआईआर के ऊपर न्यूमेरिकल कल करेंगे। क्लियर है? हमने पूरा थ्योरी पढ़ा दिया, हर चीज पढ़ा दिया, कंडीशन पढ़ा दिया, फॉर्मूला Critical angle का डिराइव कर दिया। अब इसके ऊपर केवल न्यूमेरिकल बचा है, न्यूमेरिकल का क्लास कल ले लेंगे, कल इसके ऊपर न्यूमेरिकल खत्म कर देंगे। ओके, एक चीज समझ लेना, थोड़ा सा समझ लो एक चीज, बस एक मिनट और टाइम लेंगे हम। इसको मिटा रहे हैं, स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट। बस एक मिनट, थोड़ा सा सिलेबस जो, जो, रे ऑप्टिक्स का जो सिलेबस एबीसी बुक के अकॉर्डिंग जो है उसको थोड़ा सा हम समझा देते हैं। देखो कल टीआईआर और Critical angle पर न्यूमेरिकल करवा देंगे तो ये तो खत्म ही हो जाएगा। आपका जो एबीसी बुक है वो रे ऑप्टिक्स में किस प्रकार से ये रे ऑप्टिक्स के चैप्टर को बांटा है, एबीसी बुक जो है रे ऑप्टिक्स को किस प्रकार से बांटा है, इसने क्या किया, इसने reflection of light और refraction of light ये दोनों को एक ही चैप्टर में रखा है, ये दोनों को एक ही चैप्टर में रखा है। हमने अलग-अलग पढ़ा रहा, हमने अलग-अलग पढ़ाया, ओके। और इस चैप्टर में ये खत्म कहां किया है, refraction of light जो चैप्टर है और reflection of light, ये दोनों एबीसी बुक में एक ही चैप्टर में। और चैप्टर का एंड कहां पे किया है, चैप्टर का एंड किया है Critical angle and TIR पे। यानी एबीसी बुक के अकॉर्डिंग रे ऑप्टिक्स का पहला चैप्टर कहां पे खत्म हुआ है, उसके अंदर reflection of light है और refraction of light दोनों मिलाकर कहां पे खत्म किया है, Critical angle and TIR पे। तो कल इसके ऊपर न्यूमेरिकल करवा देंगे Critical angle TIR पे। तो हमारे तरफ से भी यानी एबीसी बुक के अकॉर्डिंग एक चैप्टर कंप्लीट होगा और हमारे अकॉर्डिंग दो चैप्टर कंप्लीट होगा, क्योंकि हमने इसको अलग चैप्टर बनाया और इसका अलग चैप्टर बनाया। अब एबीसी, एबीसी अगला चैप्टर जो शुरू करता है चैप्टर नंबर टू, अगला जो चैप्टर शुरू करता है एबीसी वो यहां से शुरू करता है। इसके बाद अगला चैप्टर शुरू करता है रे ऑप्टिक्स में एबीसी refraction थ्रू रिफ्रैक्शन ही है, रिफ्रैक्शन ही है, refraction through curved, curved surface. और इसी के अंदर लेंस भी रखा है, लेंस थ्योरी, और इसी के अंदर हमें क्या पढ़ना है, लेंस। तो एबीसी बुक क्या किया है, पहला चैप्टर में इन दोनों टॉपिक को रखा, कहां तक, critical angle and TIR, और दूसरे चैप्टर में रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व्ड सरफेसेस, और इसी के अंदर हम लोग लेंस भी पढ़ेंगे, कॉन्केव लेंस, कॉन्वेक्स लेंस। और यहां पर जाकर के आपका चैप्टर क्लोज होगा और अगला चैप्टर वो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट का रखा है, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट का, और अगला चैप्टर डिस्पर्शन ऑफ लाइट रखा है। तो भैया हम जब इसके ऊपर न्यूमेरिकल कल करवा देंगे तो नेक्स्ट लाइव सेशन में हम लोग ये स्टार्ट करेंगे, ये इसके बाद ये स्टार्ट करेंगे रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व्ड सरफेसेस, और उसी के अंदर लेंस का भी सिलेबस आएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अभी क्या कर रहे थे, चैप्टर वन पढ़ा, चैप्टर इसको हमने चैप्टर वन बना दिया, चैप्टर यूनिट वन इसको हमने यूनिट टू बना दिया, इसको हमने यूनिट टू बना दिया। अब क्या करेंगे, इसको हम लोग यूनिट थ्री बना देंगे, इसको हम लोग यूनिट थ्री बना देंगे, यानी टीआईआर और critical angle के ऊपर न्यूमेरिकल करवाने के बाद हम रे ऑप्टिक्स का यूनिट नंबर थर्ड स्टार्ट करेंगे, that is refraction through curved surfaces and lens. इसको हम लोग यूनिट थर्ड बना देंगे। उसके बाद आ जाएगा ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट इसको हम यूनिट फोर बना देंगे। और लास्ट में आएगा, आ, लास्ट में आएगा क्या, आ, dispersion of light, dispersion of light. सीधा सीधा बोल दो कि इसमें हम लोग प्रिज्म का यानी रिफ्रैक्स, रिफ्रैक्शन थ्रू प्रिज्म पढ़ेंगे। इसमें क्या पढ़ेंगे, रिफ्रैक्शन थ्रू प्रिज्म। इस चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ेंगे, रिफ्रैक्शन थ्रू प्रिज्म, प्रिज्म से प्रकाश का बर्तन। इसको हम लोग यूनिट फाइव बना देंगे। तो हम लोग पांच यूनिट में इसको बांट दिए, रे ऑप्टिक्स को पांच यूनिट में बांट दिए। First unit reflection of light, second unit refraction of light कहां तक, critical angle and TIR तक। Third unit refraction through curve surfaces, fourth unit optical instrument और फिफ्थ यूनिट रिफ्रैक्शन थ्रू प्रिज्म। क्या सिलेबस क्लियर हो गया, कमेंट करके बताओ। क्या सिलेबस, सिलेबस समझ में आ गया, कमेंट करके बताओ।
ओके, चलिए। चलिए सिलेबस खत-, समझ में आ ही गया। यानी न्यूमेरिकल करवाने के बाद Critical angle और टीआईआर के ऊपर न्यूमेरिकल करवाने के बाद रे ऑप्टिक्स का यूनिट नंबर थर्ड स्टार्ट होगा और यूनिट नंबर थर्ड का जो चैप्टर का नाम है वो क्या है, रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व सरफेसेस, और उसी के अंदर लेंस भी पढ़ेंगे। क्लियर है? और एबीसी, एबीसी में, एबीसी बुक में ये अलग चैप्टर में किया है, आप लोग एबीसी बुक खोलकर देखना, ये अलग चैप्टर में रखा है। इन दोनों को पहला यूनिट में और इसको सेकंड यूनिट में रखा है। ओके, तो आज का सेशन यहीं पे खत्म होता है, बाकी नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे। तो टीआईआर और Critical angle पर न्यूमेरिकल करेंगे और ये चैप्टर कंप्लीट करेंगे और यूनिट थर्ड स्टार्ट करेंगे। क्लियर है? बाय।